हाय बच्चा party, welcome to Commerce Adda247। मेरा नाम हर्ष है और मैं आपको Business Studies पढ़ाता हूं। बच्चों आज आपके लिए एक और बहुत ही बढ़िया सी इंफॉर्मेशन लेके मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। यहां पे बच्चों मैं आपको बताने वाला हूं कि सीबीएसई का आगे आने वाले समय में क्या क्रेडिट सिस्टम होना चाहिए, यानी कि सीबीएसई का नया इवैल्यूएशन सिस्टम कैसा दिखेगा। आप लोग जब इतनी मेहनत से अपनी पढ़ाई करेंगे और जब एग्जाम्स को देंगे तो किस बेसिस पे आपको इवैल्यूएट किया जाएगा। ये जो वीडियो है ये क्लास नाइन्थ से लेकर क्लास ट्वेल्थ में जितने बच्चे पढ़ रहे हैं या जितने बच्चे अभी आगे क्ला-, क्लास को पास करके अगली क्लास में जाने वाले हैं, ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि ये इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या इवैल्यूएशन का सिस्टम रहेगा, किस तरीके से आपके एग्जाम्स के बेसिस पे आपको इवैल्यूएट किया जाएगा, क्या आपकी ग्रेडिंग सिस्टम होने वाली है और क्या आपको किस तरीके से कितना पढ़ना है, सारी चीजें इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो यार ये आर्टिकल आपको नजर आ रहा होगा, यहां पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि सीबीएसई ने नाइन्थ और नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए नया फ्रेमवर्क लाया है, जिसमें कि बहुत सारे मॉडिफिकेशंस किए गए हैं। यहां पे the proposed credit system aims to create academic parity between vocational and general education. जो वोकेशनल एजुकेशन है यानी कि अदर कोर्सेज हैं, या फिर जो जनरल एजुकेशन है जैसे भैया कॉमर्स के बच्चे अकाउंट्स, बीएसटी, Economics पढ़ते हैं, उन सबके बीच में एक बैलेंस बनाने की कोशिश करी जा रही है इस क्रेडिट सिस्टम में जो कि प्रपोज्ड हुआ है, ठीक है। और ये credit system national credit framework यानी कि एनसीएफ ने इंट्रोड्यूस किया है यूजीसी के माध्यम से 2022 में। यूजीसी बोले तो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ठीक है। 2022 में इन्होंने जो है सजेशन दिया था और अब 2024 में ये आर्टिकल दोबारा निकला है क्योंकि अब यहां पे कुछ इंफॉर्मेशन को अपडेट किया गया है। नई दिल्ली से जो ये है आपका आर्टिकल, ये जो आ रहा है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एनईपी 2020 के तहत जो है सिस्टम को अपडेट करने की बात कही गई थी। देखो बेटा 2020 में न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी मार्च या अप्रैल के महीने में, और वो पॉलिसी बहुत अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट नहीं करवाई, करवा पाए थे, करवा पाई थी हमारी गवर्नमेंट, यूजीसी और सीबीएसई बोर्ड। क्यों नहीं करवा पाई थी? क्योंकि बेटा 2022 में ही मार्च या अप्रैल में कोविड नाइनटीन की वजह से लॉकडाउन लग गया था, जिसकी वजह से ये यू, ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी थी इसको थोड़ा होल्ड पे कर दिया गया। और धीरे-धीरे अब जब लॉकडाउन से हम लोग आगे निकल गए हैं, दो-तीन साल हो गए, तो अब धीरे-धीरे न्यू एजुकेशन पॉलिसी के जो भी प्रोविजंस हैं उनको दोबारा से इंप्लीमेंट कराने की कोशिश करी जा रही है। और यहां पे क्या कहा गया है कि भैया सीबीएसई बोर्ड को भी कहा गया है कि जो नया एकेडमिक फ्रेमवर्क है वो आप सेट कर लीजिए क्लास नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए। अब सवाल ये कि सर नए एकेडमिक फ्रेमवर्क में ऐसा क्या है जो हमारी पढ़ाई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमको क्यों बता रहे हो, है ना। ये जो सवाल आपके मन में आ रहा होगा सर हम तक क्यों ये बात पहुंच रही है, मैं उसकी इंपॉर्टेंस आपको बता देता हूं। यहां पे तीन चार तरीकों के बारे में बात की गई, उन कुछ की फीचर्स के बारे में बात की गई है जो आपके लिए जानना बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। वो की, वो की फीचर्स क्या है, चलिए एक बार देखते हैं।
सबसे पहले अगर हम बात करते हैं क्रेडिट्स की, किसकी बात करते हैं हम लोग? बात करते हैं बेटा क्रेडिट्स की। तो लिखा हुआ है each subject would be assigned a certain number of credits. Her subject में कुछ क्रेडिट्स आपको मिलेंगे जिस जो डिसाइड होंगे आपके लर्निंग टाइम के बेसिस पे कि कितनी पढ़ाई आपने करी है उसके हिसाब से आपको क्रेडिट्स मिलेंगे। जैसे कि यहां पे कहा गया कि एक एकेडमिक ईयर में एक बच्चे को 1200 घंटे पढ़ने होंगे फुल फ्लेश्ड, स्कूल के अंदर 1200 घंटे पढ़ने होंगे। बेटा एक साल में 1200 घंटे यानी कि 12 मंथ में आ, कह सकते हैं भैया अगर 1200 घंटे की बात हो रही है तो आप बच्चों लगा लो कि एक मंथ में कितना हो गया, एक मंथ में 100 घंटे आपको पढ़ाई करनी है। एक दिन में ऑन एन एवरेज 4 से 5 घंटे की आपको पढ़ाई करनी होगी। अगर ये आप सब कुछ पढ़ाई कर लेते हो ना तो 40 क्रेडिट्स आपको यहां पे मिल जाते हैं। ये हो गई इंफॉर्मेशन नंबर 1। अब आते हैं पॉइंट नंबर 2 पे और देखते हैं यहां पे किस चीज के बारे में बात की जा रही है, लर्निंग आवर्स के बारे में यहां पे भी बात की जा रही है। देखते हैं क्या लिखा हुआ है। यह है point number 2। Notional learning hours refers to the amount of time an average student would need to spend to attain the learning outcome for a subject. Notional learning hours का क्या मतलब है कि जो एक एवरेज स्टूडेंट, जो एक आ, स्टूडेंट हमारे स्कूलों में पढ़ रहा है, वो कितने घंटे फुल फ्लैश अपने लर्निंग टाइम में देता है। यहां पे यह भी लिखा हुआ है कि इन क्लास, इन क्लास के अंदर वो कितना पढ़ रहा है और आउट ऑफ क्लास में वो कितना सीख रहा है, कितना पढ़ रहा है। और यहां पे यह लिखा हुआ है कि भैया 1200 घंटे आपको पढ़ाई करनी है एक एकेडमिक ईयर में, तभी आपको एक पास स्टूडेंट माना जाएगा। यानी कि वो जो होता है ना कि भैया सिर्फ पेपर देने जाएंगे, ठीक है, अटेंडेंस नहीं लगाएंगे और घर पे बैठ के किसी और चीज की तैयारी करेंगे या कुछ भी नहीं करेंगे, स्कूल जाएंगे सिर्फ पेपर देने, वो अब नहीं चलने वाला है सीबीएसई बोर्ड की तरफ से। ओके, ये हो गया पॉइंट नंबर 2। अब आते हैं पॉइंट नंबर 3 पे। पॉइंट नंबर 3 देखते हैं क्या कह रहा है। यहां पे बात हो रही है ग्रेडिंग की। यहां पे कहा जा रहा है कि अब बच्चों को ए वन से लेकर ई तक ग्रेड मिलेगा और वो ग्रेड किसके बेसिस पे मिलेगा, वो ग्रेड मिलेगा उनको जो है क्लास में कितने बच्चे हैं उसके बेसिस पे। देखो the top 1 to 8 students of the student would receive an A one grade, यानी कि उनके स्कूल या क्लास में, देखो लिखा हुआ ना कि क्लास में कितने बच्चे हैं, तो 1 से लेकर 8 तक के बच्चे हैं अगर क्लास में हैं तो उनको रैंक 1 से लेकर रैंक 8 में ए वन ग्रेड मिलेगा। उसके बाद इन्होंने लिखा है कि 1 to 8 would receive an A two grade and so on. फिर अगले 1 से 8 वाले, 9 से लगा लो 15-16 वाले, उनको मिलेगा ए टू ग्रेड, फिर सो ऑन ऐसे ही चलता रहेगा। तो 1 से 8, फिर 9 से 16 और ऐसे करके आगे बढ़ता रहेगा, 16 से 24, फिर यहां पे ए टू ग्रेड और ऐसे कर करके ग्रेड कम होते जाएंगे। ये हो गया ए वन, ये हो गया ए टू, फिर हो जाएगा ए, फिर B one, B two, B, C one, C two, C, है ना, D one, D two, D, फिर उसके बाद ई। कुछ इस तरीके से आपको ग्रेड मिलेंगे। और लास्ट में बच्चों यहां पे बात कही जा रही है फ्लेक्सिबिलिटी की। अच्छा, फ्लेक्सिबिलिटी क्या है? इस क्रेडिट सिस्टम में बच्चों को फ्लेक्सिबिलिटी दी जाएगी कि वो अपने नए सब्जेक्ट्स को अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं, यानी कि उनको पाबंदी नहीं है कि उनको कोई एक सब्जेक्ट पढ़ना ही पढ़ना है, चाहे तो वो चूज कर सकते हैं एंड कुछ सब्जेक्ट को एलिमिनेट कर सकते हैं। They would be able to take more subjects than they currently do and they would be able to repeat subjects if they need to. वो अपने पुराने सब्जेक्ट्स को रिपीट भी कर सकते हैं और कुछ नए सब्जेक्ट्स लेके पढ़ाई भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इसके बारे में भी यहाँ पे बात हो रही है। और देखते हैं, अभी यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट हैं। होलिस्टिक डेवलपमेंट का मतलब समझते हो बेटा? होलिस्टिक डेवलपमेंट का मतलब होता है ओवरऑल डेवलपमेंट। तो यहाँ पे बच्चों की ओवरऑल डेवलपमेंट या ओवरऑल विकास की बात करी जा रही है, जहाँ पे यह कहा जा रहा है कि भैया पढ़ाई इंपॉर्टेंट है, लेकिन नॉन एकेडमिक एक्टिविटीज जैसे कि स्पोर्ट्स, आर्ट या अलग कम्युनिटी सर्विस। कम्युनिटी सर्विस समझते हो, जैसे बच्चे करते हैं ना नुक्कड़ नाटक और ये सारी चीजें, ठीक है। तो ये सारी चीजों पे भी पूरा पूरा जोर कॉलेजेस और स्कूल्स के द्वारा दिया जाएगा। एंड ये बहुत अच्छी चीज है कि भैया पढ़ाई के अलावा भी बच्चों का विकास हो। पता चला बच्चा पढ़ लिख तो गया लेकिन सामाजिक ज्ञान बिल्कुल शून्य है, जीरो है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। बच्चा बाहर की दुनिया से भी सीखे, पढ़ाई करके भी सीखे, टीचर से भी सीखे एंड ये सारी एक्टिविटीज में भी पार्टिसिपेट करे, राइट बच्चा पार्टी। तो इस आ, ये जो पांच पॉइंट है ना, अब इनके बेसिस पे आगे आने वाले आगे आने वाले बच्चों का इवैल्यूएशन होगा और यही जो क्रेडिट सिस्टम है उसके बेसिस पे बच्चे अब हायर एजुकेशन में भी एनरोलमेंट करेंगे, इसी ग्रेडिंग, इसी होलिस्टिक डेवलपमेंट और इसी क्रेडिट सिस्टम के बेसिस पे। I hope कि बच्चा पार्टी आप लोग को सारी की सारी कहानी यहाँ पे समझ गई, समझ पाए होंगे। एंड जितने बच्चे अभी इस वीडियो को देख रहे हैं ना, वो अपने छोटे भाई बहन को इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो जब अगली बार एडमिशन लें, किसी और क्लास में प्रमोट होके जाएं, तो वो इसी चैनल से, अगर कोई बच्चा कॉमर्स का है तो कॉमर्स अड्डा 24/7 से ही पढ़ाई करे। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं? क्योंकि बेटा कॉमर्स अड्डा 24/7 एक वन स्टॉप सॉल्यूशन मिलता है कॉमर्स के बच्चों को अपनी कॉमर्स की तैयारी को पूरा करने के लिए। अब ये चैनल आपको यहां पे मेरे सामने दिख रहा है, देख लीजिए, यहां पे आप प्लेलिस्ट देख लीजिए, यहां पे आप अपडेट्स देख लीजिए, यहां पे आप लाइव क्लासेस में जाके देख लीजिए कि यहां पे आपके लिए सब कुछ ऑलरेडी है, ठीक है। मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस यहां पे आपको दिख जाते हैं। करंट क्रेडिट सिस्टम क्या है भाई, क्रेडिट इवैल्यूएशन सिस्टम क्या है कि छह मार्क वाले, चार मार्क वाले, तीन मार्क वाले, तो हम करंट के हिसाब से पढ़ा रहे हैं। इन फ्यूचर चेंजेस होंगे भैया, हम इन फ्यूचर के लिए वादा करते हैं कि जब चेंजेस होंगे हम उनके हिसाब से भी आपको पढ़ाएंगे। तो भैया चेंज होंगे, हम उसको अडॉप्ट करने के लिए रेडी हैं, लेकिन आपको अडॉप्ट करना होगा कॉमर्स अड्डा 24/7 चैनल को और इसको फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पे English, बीएसटी, Economics, अकाउंट्स सबकी तैयारी बहुत तगड़े तरीके से चल रही है। चाहे वो अमन सर हो अकाउंट्स पढ़ा रहे हैं, मैं हूं बीएसटी पढ़ा रहा हूं, या आपके प्रिंस सर हो वो Economics पढ़ा रहे हैं, राइट। एंड किसी भी सीयूईटी और बोर्ड्स रिलेटेड किसी भी डाउट के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप मुझे इस मेरी मेल आईडी पे मेल कर सकते हैं harsh dot Suryavanshi at the rate Adda two four seven dot com, जहां पे मैं आपके डाउट्स को पूरी पूरी तरीके से सॉल्व करने की कोशिश करूंगा, ताकि आपकी पूरी एनर्जी, आपका आगे आने वाला दो तीन महीने का जो समय है और आपका जो एक कहते हैं ना भैया, जो आपकी बुद्धि है वो और चीजों में ना खपे, वो डाउट्स में ना खपे, बट वो आपकी पढ़ाई में खपे। एंड उसके लिए आपको किसी ऐसे मेंटर की जरूरत है जो आपके इन डाउट्स को चुटकियों में सॉल्व कर सके। तो आप मेरी इस मेल आईडी पे किसी भी डाउट के केस में आप मुझे मेल कर सकते हैं, मैं आपके डाउट्स को सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करता रहता हूं। Thank you very much बच्चों क्लास को देखने के लिए। इस क्लास को अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करिएगा, Commerce Adda247 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड मिलते हैं ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। आपको आगे आने वाले समय में भी मेरी ऐसी ही वीडियोस मिलती रहेंगी। तो stay updated, keep learning, keep growing, all the very best. जय हिंद एंड बाय बाय।